नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं BA part third, BA third year का History का थर्ड पेपर के एमसीक्यू क्वेश्चन क्या देखने वाले हैं। एमसी क्वेश्चन मैंने इसका पार्ट फर्स्ट आपको दे रखा है, पार्ट फर्स्ट दे रखा है जिसमें यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड मैंने आपको करा रखी है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां पर जाकर आप उसे देख सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर अब हम देखने वाले हैं कौन सा पार्ट पार्ट सेकंड के लिए, जिसमें आपको यूनिट देखने को मिलेगी यूनिट थर्ड और यूनिट फोर, ठीक है। तो भाई इस पार्ट को हम देखते हैं फटाफट पार्ट सेकंड के लिए। BA 3rd year का History का थर्ड पेपर का पार्ट सेकंड हमारा स्टार्ट होने जा रहा है। तो ये बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। जिन लोगों को इसका PDF चाहिए, ठीक है, जिन लोगों का इसका PDF चाहिए, अदरवाइज इस मतलब इस PDF के अंदर क्या है, सात आ, तीन से चार बुकों के क्वेश्चन हैं और कुछ Important question हमारे द्वारा बनाए गए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपके लिए डाउनलोड करना बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, आपके एग्जाम के लिए क्या है, बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर, यूनिट थर्ड की ओर। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर हमारी यूनिट हो जाती है यूनिट थर्ड, यहाँ से स्टार्ट। क्वेश्चन नंबर वन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमारा क्या कह रहा है, ठीक है। कह रहे हैं यहाँ पर बेसिक वर्धा शिक्षा योजना का प्रस्ताव दिया गया था, किसके द्वारा दिया गया था ये आपको यहाँ पर बताना है। तो फटाफट भी आंसर देना है, इसका आंसर कौन सा होगा। बेसिक वर्धा शिक्षा योजना का प्रस्ताव दिया गया था टैगोर द्वारा, डॉक्टर जाकिर हुसैन द्वारा, या फिर गोखले द्वारा, या फिर महात्मा गांधी द्वारा। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। तो बेसिक वर्धा शिक्षा योजना जो को प्रस्ताव दिया गया था वो दिया गया था किसके द्वारा, महात्मा गांधी द्वारा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, वर्धा बेसिक शिक्षा योजना को अन्य किस नाम से जाना जाता है? जो वर्धा बेसिक शिक्षा योजना है उसे अन्य किस नाम से जाना जाता है ये आपको बताना है। भारतीय शिक्षा या बेसिक शिक्षा, बुनियादी शिक्षा या फिर ग्रामीण शिक्षा। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। वर्धा बेसिक शिक्षा योजना को अन्य किस नाम से जाता है, इसे बुनियादी शिक्षा भी कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं question number third. Question number third कह रहा है बेसिक शिक्षा योजना किस सन में प्रस्तुत की गई थी ये आपको बताना है। जो बेसिक शिक्षा जो है वो किस सन में प्रस्तुत की गई थी, इसका आंसर आपको देना है। कह रहा है 1936 अक्टूबर में, या फिर अक्टूबर 1937 में, अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में, अक्टूबर 1944 में। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, तो इसका आंसर जो हो जाएगा वह रहने वाला है ऑप्शन नंबर बा। कितना हो जाएगा, 1937 अक्टूबर में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कुछ इस प्रकार से हो जाता है, थोड़ा छोटा करना पड़ेगा ऐसे, ठीक है, बिल्कुल। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर महात्मा गांधी जी ने अपना बेसिक शिक्षा का प्रस्ताव किस सम्मेलन में देश के समक्ष रखा था? तो बेसिक शिक्षा का जो महात्मा गांधी ने प्रस्ताव रखा था वो किस सम्मेलन के अंतर्गत देश के समक्ष रखा था ये आपको बताना है। तो वर्धा सम्मेलन, भारत पाक सम्मेलन, राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन, उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सा सम्मेलन था ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो बेसिक शिक्षा का जो रखा गया था सम्मेलन प्रस्ताव में, वो रखा गया था वर्धा सम्मेलन के अंतर्गत। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, वर्धा शिक्षा सम्मेलन कब हुआ? वर्धा शिक्षा सम्मेलन जो हुआ था वह कब हुआ था ये आपको बताना है। इसकी डेट 1911 में, उन्नीस सौ उनतीस में, उन्नीस सौ बयासी में या फिर उन्नीस सौ सैंतीस में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा उन्नीस सौ सैंतीस में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है वर्धा शिक्षा योजना प्रस्तुत की गई। जो वर्धा शिक्षा योजना है वो प्रस्तुत की गई थी, बुनियादी शिक्षा के प्रवर्तक थे, ये भी आपको याद बताना है। ठीक है, वर्धा शिक्षा योजना प्रस्तुत की गई थी किसके द्वारा, बुनियादी शिक्षा के प्रवर्तक कौन थे, ये आपको बताना है। तो राइट आंसर कौन सा जाएगा, यहाँ पर अथवा दे रखा है, ध्यान से यहाँ पर देना है। ठीक है, तो बताना है आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है। तो अभी हमने देखा था वर्धा शिक्षा योजना या फिर बुनियादी शिक्षा योजना के जो प्रवर्तक थे वो हो जाते हैं कौन, महात्मा गांधी। इससे पहले ये क्वेश्चन अभी आया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है क्वेश्चन नंबर सेवन, कह रहा है बेसिक शिक्षा के सिद्धांत को व्यवहारिक रूप व्यवहारिक रूप देने का प्रथम प्रयास किया गया था, किसके द्वारा किया गया था, मतलब कहाँ किया गया था। ठीक है, बेसिक शिक्षा के सिद्धांत को व्यवहारिक रूप देने का प्रथम प्रयास कहाँ किया गया था ये आपको बताना है। काशी विद्यापीठ में, गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय में, या फिर गुजरात में, गुजरात विद्यापीठ में, या फिर हो जाता है तुम्हारा जामिया मिलिया इस्लामिया में। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है भी इसका आंसर आपको देना है। ठीक है, तो बेसिक शिक्षा के सिद्धांत को व्यवहारिक रूप देने का प्रथम प्रयास किया गया था वो हो जाता है Gujarat Vidyapeeth. Right answer option number सा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। बेसिक शिक्षा की अवधि है, कितने वर्ष की अवधि होती है ये आपको बताना है। आठ वर्ष, सात वर्ष, दस वर्ष या फिर छह वर्ष। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, सात वर्ष हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, बेसिक शिक्षा में बल दिया जाता है। बेसिक शिक्षा जो है उसमें बल दिया जाता है किस पर, बालक पर, शिक्षक पर, या फिर बेसिक क्राफ्ट पर, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो बेसिक शिक्षा में जो बल दिया जाता है तो वो बेसिक क्राफ्ट पर दिया जाता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बेसिक शिक्षा का माध्यम है कैसा है, अंग्रेजी भाषा, संस्कृत, मातृभाषा या फिर उर्दू। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो बेसिक शिक्षा का जो माध्यम हो जाता है वो हो जाती है अपनी मातृभाषा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, यह कथन है जनसाधारण की अशिक्षा, जनसाधारण की अशिक्षा भारत का पाप व कलंक है, अतः उसका अंत किया जाना अनिवार्य है। यह कथन किसका है ये आपको बताना है। जनसाधारण की अशिक्षा भारत का पाप और कलंक है, अतः उसका अंत किया जाना अनिवार्य है। यह कथन किसका है आपको बताना है। डॉक्टर राधाकृष्ण का, जाकिर हुसैन का, महात्मा गांधी का, विवेकानंद का। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा, क्या हो जाएगा, महात्मा गांधी ने कहा था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन याद रखा है, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड का इस बोर्ड की स्थापना हुई थी, कब हुई थी ये आपको बताना है। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार, 1922, 1920, 1935, 1945। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की स्थापना हुई थी 1920 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड CABE की पुनर्स्थापना 1935 में किसकी सिफारिश पर हुई थी, ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड की पुनर्स्थापना 1935 में किसकी सिफारिश पर हुई थी? Hunter commission, Sargent commission, Hartog Hartog समिति या फिर दे रखा है तुम्हारा राममूर्ति समिति। तो राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हार्टग समिति। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय शिक्षक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद NCERT की स्थापना कब हुई थी ये आपको बताना है। भारतीय शिक्षक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की स्थापना कब हुई थी ये आपको बताना है। उन्नीस सौ इकसठ में, उन्नीस सौ बासठ में, उन्नीस सौ चौसठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ, ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर दे रखा है तुम्हारा वही राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद का कार्यकाल कहाँ है, है ना, सॉरी कार्यालय कहाँ है, है ना। एनसीईआरटी, वाह, एनसीईआरटी का कार्यालय कहाँ है? मुंबई, नई दिल्ली, इलाहाबाद, मद्रास। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? एनसीईआरटी का कार्यालय कहां पर है ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो वह हो जाएगा नई दिल्ली में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। 1935 में विश्वविद्यालय अनुदान अनुदान समिति का नाम परिवर्तित कर दिया गया। 1935 में विश्वविद्यालय अनुदान अनुदान समिति का नाम परिवर्तित कर दिया गया, क्या रखा गया ये आपको बताना है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग या फिर केंद्रीय शिक्षा सचिवालय, व्यावसायिक शिक्षा सलाहकार बोर्ड, उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको बताना है जो उन्नीस सौ तिरपन में विश्वविद्यालय अनुदान समिति का नाम परिवर्तित कर क्या रखा गया था, तो वो हो जाता है तुम्हारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्वतंत्र भारत में विशेष रूप से विश्वविद्यालय उच्च शिक्षा के सुधार देने हेतु किस आयोग की नियुक्ति की गई थी, ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। स्वतंत्र भारत में विशेष रूप से विश्वविद्यालय उच्च शिक्षा के सुधार देने हेतु किस आयोग की समिति नियुक्ति की गई थी, ये आपको बताना है। मुदालियर आयोग, राधाकृष्ण आयोग, कठोर कोठरी आयोग या फिर हंटर आयोग। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? शिक्षा की बात हो रही है तो कौन हो जाएंगे? राधा कृष्णन आयोग की स्थापना की गई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष थे। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन थे ये आपको बताना है। पहले दे रखा है राम चर्चल, राम अचल सिंह या फिर गोपाल कृष्ण गोखले, ए लक्ष्मण स्वामी मुदालियर या फिर डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तो राइट आंसर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है।
तो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग के अध्यक्ष कौन होंगे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर दा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का दूसरा नाम है। विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का दूसरा नाम क्या है आपको बताना है। मुदालियर कमीशन, राधाकृष्ण आयोग, कोठरी आयोग या फिर हंटर आयोग। राइट आंसर हमारा कौन सा रहना? विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग का जो नाम है वो है राधा कृष्णन आयोग। क्या है? राधा कृष्णन आयोग। ऑप्शन नंबर बा बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ग्रामीण विश्वविद्यालय के बारे में सुझाव किस आयोग के द्वारा दिया गया? ग्रामीण विश्वविद्यालय के बारे में सुझाव किस आयोग द्वारा दिया गया था ये आपको बताना है। मुदालियर आयोग, हंटर आयोग, कोठरी आयोग, राधा कृष्णन आयोग। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो ग्रामीण विश्वविद्यालय के बारे में सुझाव किस आयोग के द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था आपके राधा कृष्णन आयोग के द्वारा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा 21 कह रहा है उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी के स्थान पर प्रादेशिक भाषाएं होनी चाहिए, यह सुझाव था किसका था ये आपको बताना है। उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी के स्थान पर प्रादेशिक भाषाएं होनी चाहिए, यह सुझाव किसने दिया था? माध्यमिक शिक्षा आयोग, कलकत्ता विश्वविद्यालय आयोग, शिक्षा आयोग, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो यह दिया था विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहा है उच्च शिक्षा के प्रमुख समस्या है। उच्च शिक्षा की जो प्रमुख समस्या है वह क्या है आपको बताना है। शिक्षा का निम्न स्तर, दोषपूर्ण शिक्षा सॉरी परीक्षा प्रणाली या फिर निर्देशन व परामर्श का अभाव, उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो उच्च शिक्षा के प्रमुख समस्याएं क्या हैं? शिक्षा का निम्न स्तर बिल्कुल सही, दोषपूर्ण परीक्षा प्रणाली बिल्कुल सही, इधर लिखा है निर्देशन व परामर्श का अभाव ये भी सही है। तो यहाँ पर राइट क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी रहने वाला है, ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग, विश्वविद्यालय शिक्षा शिक्षा आयोग की नियुक्ति हुई थी, कब हुई थी ये आपको बताना है। उन्नीस सौ अट्ठावन में, उन्नीस सौ चौसठ में, उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ बावन में। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो भारतीय शिक्षा शिक्षा आयोग की नियुक्ति की गई थी 1948 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से संबंधित है, क्या संबंधित है ये आपको बताना है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से संबंधित है, क्या संबंधित है ये आपको बताना है। पहले रखा है प्राथमिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा या फिर प्रौढ़ शिक्षा। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग से हम क्या करेंगे भाई, उच्च शिक्षा के बारे में संबंधित बात करेंगे। तो right answer option number B हो जाएगा, ठीक है, बा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर 25 देखा है स्वतंत्र भारत में प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। स्वतंत्र भारत में प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी ये आपको बताना है। 1971 में, 1975 में, 1982 में, उन्नीस सौ बयानवे में। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है फटाफट भी इसका आंसर दीजिएगा।
स्वतंत्र भारत में प्रथम मुक्त विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी कब? उन्नीस सौ बयासी में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सात। जिन लोगों को इसकी PDF डाउनलोड करना है भाई डिस्क्रिप्शन में रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर जाकर आराम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ इसी प्रकार से बहुत सारी बुकें आपको दे रखी हैं, बुकों के क्वेश्चन है, कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन हमारे भी द्वारा बनाए गए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं और यहीं से आपके हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को एमसीक्यू मिलने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी सिक्स, विश्वविद्यालय आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया? विश्वविद्यालय आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया था ये आपको बताना है। पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास में, बीस जुलाई उन्नीस सौ पचपन में, चौदह नवंबर उन्नीस सौ सोलह में, अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ पचहत्तर में। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है आपको बताना है। तो विश्वविद्यालय आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया था? पच्चीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत किया था। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सत्ताईस क्या राज्यों में विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है, कौन होता है ये आपको बताना है। राज्यों के विश्वविद्यालयों का कुलाधिपति होता है कौन होता है ये आपको बताना है। भारत का प्रधानमंत्री, राज्य का राज्यपाल, राज्य का राष्ट्रपति या फिर राज्य का शिक्षा मंत्री। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? राज्यों के विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होगा भाई? राज्यपाल होगा। कौन होगा? राज्य का राज्यपाल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अट्ठाईस। ये कह रहा है किस सन में संसद के अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को वैधानिक संस्था घोषित किया गया था? ये किस सन में किया गया था ये आपको बताना है। दोबारा पढ़िएगा, किस सन में संसद के अधिनियम द्वारा विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को वैधानिक संस्था घोषित किया गया था, कब किया था ये आपको बताना है। उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ तिरपन में, उन्नीस सौ छप्पन में, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, उन्नीस सौ छप्पन में संस्था घोषित किया गया था। ठीक है, वैधानिक संस्था घोषित किया गया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर खुले विश्वविद्यालय में प्रवेश की आयु क्या है? खुले विश्वविद्यालय में प्रवेश की आयु क्या है आपको बताना है। सोलह, अठारह, बीस या फिर पंद्रह वर्ष। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो खुले विश्वविद्यालय जो हैं उनमें प्रवेश की जो आयु हो जाती है वो कितनी हो जाती है? पंद्रह वर्ष हो जाती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर the. Next question की बात करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है केंद्रीय विश्वविद्यालय का विजिटर कौन होता है? केंद्रीय विश्वविद्यालय का विजिटर कौन होता है? राष्ट्रपति, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग या फिर राज्यपाल या फिर हो जाता है प्रधानमंत्री। तो राइट आंसर हमारा यहाँ पर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। अगर केंद्र की बात करते हैं, केंद्रीय विश्वविद्यालय का विजिटर जो कौन होता है वो अपना होता है राष्ट्र, अपने राष्ट्र का राष्ट्रपति। Right right answer option number आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, शिक्षा किस सूची का अब विषय है? जो शिक्षा है वह किस सूची का विषय है आपको बताना है। संघ सूची, राज्य सूची, परिवर्तित सूची या फिर समवर्ती सूची। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? शिक्षा राज्य में भी है और केंद्र में भी है, तो ये कौन सी हो जाएगी भाई? समवर्ती सूची का विषय हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी टू कह रहा है शिक्षा को समवर्ती सूची में शामिल किया गया था, कब किया गया था ये आपको बताना है।
शिक्षा को समवर्ती सूची में कब शामिल किया गया था? उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ चौसठ, उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है आपको बताना है। उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. आगे बढ़ते हैं यहाँ पर थर्टी थ्री, केंद्र में शिक्षा किस मंत्रालय के अधीन है? केंद्र में शिक्षा जो है वो किस मंत्रालय के अधीन है आपको बताना है। वित्त मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय, मानव संसाधन मंत्रालय या फिर पर्यटन मंत्रालय। राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा ये आपको बताना है। केंद्र में शिक्षा किस मंत्रालय के अधीन है? तो वह अपनी हो जाती है मानव संसाधन मंत्रालय के अधीन। किसके? मानव संसाधन मंत्रालय के अधीन अपनी हो जाती है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखा है, एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है? एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है ये आपको बताना है। हाँ, तो इसका आंसर बताना है कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। एनसीईआरटी का पूरा नाम क्या है एक बार पढ़ लीजिएगा, थोड़ा सा मैं आपको दिया जाएगा। New council of educational rural training, इसे कहते हैं शिक्षक ग्रामीण प्रशिक्षण परिषद। National council of educational research training, जिसे कहते हैं आपका राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। National commission of educational research training, जिसे कहते हैं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण आयोग। National national centre of educational research training, जिसे कहते हैं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण केंद्र। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? एनसीईआरटी की फुल फॉर्म फुल फॉर्म क्या रहने वाली है? तो इसका राइट आंसर जो जाएगा ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, ठीक है, national council of educational research training, जिसे कहते हैं राष्ट्रीय शिक्षक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। थर्टी फाइव क्वेश्चन को देखना है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? स्वामी रामकृष्ण के द्वारा, स्वामी विवेकानंद के द्वारा, स्वामी दयानंद के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी स्वामी विवेकानंद के द्वारा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई ये आपको बताना है, ठीक है। और इसमें दे रखा है अठारह सौ अट्ठाईस में, अठारह सौ पचहत्तर में, अठारह सौ छह में, या फिर हो जाता है अठारह उन्नीस सौ उन्नीस में। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? अठारह सौ अट्ठाईस में की थी। किसने की थी कमेंट बॉक्स में बताना है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थर्टी सेवन कह रहा है सती प्रथा पर रोक लगाई, किसने लगाई थी ये आपको बताना है। लॉर्ड डलहौ लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने, लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड मैकाले ने, राजा राम मोहन राय ने। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? सती प्रथा पर रोक लगाई थी लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर थर्टी एट कह रहा है ब्रह्म समाज की स्थापना किस किसने की थी ये आपको बताना है। अभी आपसे पूछा था कमेंट बॉक्स में। दयानंद सरस्वती ने, रामकृष्ण परमहंस ने, राजा राम मोहन राय ने, या फिर स्वामी विवेकानंद ने। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा राम मोहन राय ने की थी अठारह सौ अट्ठाईस में। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी नाइन क्या रहा है यहाँ पर, समस्त ज्ञान का स्रोत वेद है। समस्त ज्ञान का स्रोत क्या है? वेद है। यह विचार निम्नलिखित में से किसका है? समस्त ज्ञान का स्रोत क्या है? वेद है। यह विचार निम्नलिखित में से किसका है आपको बताना है। राजा राममोहन राय का, स्वामी दयानंद सरस्वती का, स्वामी विवेकानंद का या फिर आत्माराम पांडुरंग का। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। समस्त ज्ञान का स्रोत वेद है, यह विचार निम्नलिखित में से किसका है? यह है स्वामी दयानंद सरस्वती का। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन था ये आपको बताना है। स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी रामकृष्ण या फिर स्वामी विवेकानंद, राजा राममोहन राय। रामकृष्ण मिशन का संस्थापक कौन है ये आपको बताना है। तो कौन है भाई? अभी हमने देखा था इससे पहले, स्वामी विवेकानंद अपना हो जाता है राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है राजा राममोहन राय का जन्म कब हुआ था ये आपको बताना है। इकहत्तर में, बहत्तर में, तिहत्तर में, चौहत्तर में। तो राइट आंसर आपका कौन सा रहने वाला है? राजा राममोहन राय का जन्म कब हुआ था? तो ये हुआ था 1974 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द. आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सत्यार्थ प्रकाश की रचना किसने की थी? सत्यार्थ प्रकाश से किसका संबंध है या रचना किसने की थी आपको बताना है। विवेकानंद ने, राजा राममोहन राय ने, दयानंद ने, रामकृष्ण परमहंस ने। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? सत्यार्थ प्रकाश की रचना की थी किसने? दयानंद सरस्वती ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्वामी विवेकानंद ने निम्नलिखित में से किस संस्था की स्थापना की? स्वामी विवेकानंद ने निम्नलिखित में से किस संस्था की स्थापना की थी? आर्य समाज, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन या फिर प्रार्थना समाज। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है भाई? ये हो जाएगा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत सेवक समाज नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज नामक संस्था की स्थापना किसने की थी ये आपको बताना है। गोपाल कृष्ण गोखले, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ज्योतिबा फूले, आत्माराम पांडुरंग। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो भारत सेवक समाज जो नामक संस्था थी उसकी स्थापना की थी किसने? गोपाल कृष्ण गोखले ने। हाँ यही हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, गोपाला कृष्ण गोखले ने की थी भारत सेवक समाज की स्थापना। ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हिंदू विवाह अधिनियम कब बना? हिंदू विवाह अधिनियम कब बना था? 1945 में, 1950 में, 1955 में, 1960 में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? हिंदू विवाह अधिनियम जो बना था वो बना था 1950 में। राइट आंसर हो जाएगा option number, sorry option number सा होगा। ठीक है, 1955 में यह नहीं होगा। ठीक है, 1950 नहीं होगा, 1955 होगा। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा रहने वाला है। ठीक है, हिंदू विवाह अधिनियम कब बना था? 1955 में बना था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, अनैतिक व्यवहार निवारण कानून कब लागू हुआ? अनैतिक व्यवहार, अनैतिक व्यापार, सॉरी, अनैतिक व्यापार निवारण कानून कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ अठासी में या फिर उन्नीस सौ में। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है।
बिल्कुल, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 1986 में आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर कह रहा है उन्नीस सौ सॉरी फोर्टी सेवन कह रहा है कमीशन ऑफ सती विरोधक अधिनियम कब लागू हुआ? कमीशन ऑफ सती विरोधक अधिनियम जो था वो कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। 1986 में, 1987 में, 1988 में या फिर 1990 में। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो कमीशन ऑफ सती विरोधक अधिनियम जो लागू हुआ था वो हुआ था उन्नीस सौ सतासी में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बाल विवाह अवरोधक संशोधन अधिनियम लागू हुआ। बाल विवाह अवरोधक संशोधन अधिनियम लागू हुआ था, कब हुआ था ये आपको बताना है। 1975 में, 1976 में, 1987 में या फिर 1978 में। बाल विवाह अवरोधक संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। तो कब लागू हुआ था भाई? 1978 में लागू हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, महिला सशक्तिकरण वर्ष कब मनाया गया? महिला सशक्तिकरण वर्ष कब मनाया गया था ये आपको बताना है। 2000 में, 2001 में, 2002 में, 2003 में। महिला सशक्ति वर्ष कब मनाया गया था? तो ये मनाया गया था 2001 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, पंचायत और नगर पालिका चुनाव में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं? पंचायत और नगर पालिका चुनाव में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं ये आपको बताना है। 20%, 25%, 30% या फिर 35%, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो पंचायत और नगर पालिका चुनाव में महिलाओं के लिए सीट हैं वो कितनी है? 35%, मतलब 35% अपना हो जाता है राइट आंसर ऑप्शन नंबर द। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर समान परिश्रमिक अधिनियम कब लागू हुआ? समान परिश्रमिक अधिनियम कब लागू हुआ था ये आपको बताना है। उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर या फिर उन्नीस सौ अठहत्तर। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? समान परिश्रमिक अधिनियम लागू हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कारखाना संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ? कारखाना संशोधन अधिनियम कब लागू हुआ था? उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ अठहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी। राइट आंसर उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था कारखाना संशोधन अधिनियम लागू। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है यहाँ पर अस्पृश्यता संबंधी नियम कब लागू हुआ? अस्पृश्यता या फिर छुआछूत संबंधी अधिनियम जो लागू हुआ था वह कब लागू हुआ था? 1955 में, 1956 में, उन्नीस सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो अस्पृश्यता संबंधी अधिनियम जो लागू हुआ था वो हुआ था 1955 में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ। अब यहाँ से हमारा स्टार्ट हो जाती है यूनिट नंबर फोर, ठीक है। और फ्रेंड्स जिन लोगों को इसकी PDF डाउनलोड करना है भाई डिस्क्रिप्शन में दे रखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर जाके PDF डाउनलोड कर सकते हैं। यही नहीं बहुत सारे क्वेश्चन है, तीन चार बुकों के क्वेश्चन है, मैं यहाँ पर सिर्फ एक ही बुक के क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। और कुछ Important question हमारी तरफ से बनाए गए हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्व होते हैं, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन वहीं से आने वाले हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ देखा है नई दिल्ली में नवीन इमारतों का निर्माण कब हुआ था ये आपको बताना है। नई दिल्ली में नवीन इमारतों का जो निर्माण हुआ था वो कब हुआ था? 1930 में, 1940 में, 1945 में या फिर 1947 में? राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? तो नई दिल्ली में नवीन इमारतों का जो निर्माण हुआ था वो कब हुआ था? 1930 में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नई दिल्ली की प्रमुख इमारतें क्या हैं? नई दिल्ली की प्रमुख इमारतें कौन सी हैं आपको बताना है। प्रमुख इमारतें हैं कौन कौन सी इमारत है ये आपको बताना है। सॉरी, इमारतें हैं, अंक बिंदी लगी हुई है ना, इमारतें हैं। राष्ट्रपति भवन, इंडिया गेट, संसद भवन या सभी, आपको बताना है सभी हैं या फिर कोई नहीं है। तो यहाँ पर बिल्कुल राष्ट्र भवन भी है, इंडिया गेट भी है, संसद भवन भी है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा राइट, सभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सार्वजनिक निर्माण विभाग स्थापित किया गया था, किसके द्वारा किया गया था आपको बताना है। Lord Ripon, Lord Curzon, Lord Wellesley, Lord Dalhousie. सार्वजनिक निर्माण विभाग स्थापित किया गया था किसके द्वारा किया गया था? फटाफट इसका आंसर देना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो किसके द्वारा किया गया था? सार्वजनिक निर्माण भवन विभाग स्थापित लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विक्टोरिया हॉल का निर्माण कब पूरा हुआ? जो विक्टोरिया हॉल बना था उसका निर्माण कब पूरा हुआ था ये आपको बताना है। 1921, 1927, 1930, 1941। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो विक्टोरिया हॉल का निर्माण कब हुआ था? 1921 में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यूरोपीय शैली के आधार पर भारत में इमारतों का निर्माण हुआ। यूरोपीय शैली के जो आधार पर जब भारत भारत में इमारतों का निर्माण हुआ था वह कौन सी शताब्दी, कौन सी सदी में हुआ था ये आपको बताना है। 19वीं, 16वीं, 20वीं या फिर 17वीं सदी में। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? यूरोपीय शैली के आधार पर भारत में इमारतों का निर्माण हुआ था कौन सी? 19वीं सदी में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, विक्टोरिया मेमोरियल कलकत्ता का नक्शा बनाया था, किसने बनाया था ये आपको बताना है। विलियम एमरसन ने, विलियम हार्वे ने, विलियम डगलस ने या फिर चार्ल्स ने। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? विक्टोरिया मेमोरियल कलकत्ता का नक्शा जो बनाया था वो बनाया था विलियम एमरसन ने। किसने? विलियम एमरसन ने बनाया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मार्शमैन में मार्शमैन ने कौन सा समाचार पत्र निकाला था? मार्शमैन ने कौन सा समाचार पत्र निकाला था ये आपको बताना है। हिंदुस्तान समाचार दर्पण या फिर अमर उजाला, दैनिक जागरण, कौन सा निकाला था ये आपको बताना है। मार्शमैन ने कौन सा समाचार पत्र निकाला था? फटाफट इसका आंसर दीजिएगा। तो इसका निकाला था कौन सा भाई? समाचार दर्पण निकाला था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा। आगे बढ़ते हैं, नील विद्रोह कब हुआ? जो नील विद्रोह हुआ था वो किस सन में हुआ था? अठारह सौ छियालीस सैंतालीस में, अठारह सौ सैंतालीस अड़तालीस में, अठारह सौ अड़तालीस उनचास में, अठारह सौ उनचास पचास में। तो इसकी डेट आपको बताना है, नील विद्रोह कब हुआ था, ठीक है।
ये कब हुआ था? अठारह सौ उनचास पचास में हुआ था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारत में प्रथम पुस्तक प्रकाशन किस वर्ष में हुआ? भारत में प्रथम पुस्तक प्रकाशन किस वर्ष में हुआ था ये आपको बताना है। पंद्रह सौ सैंतालीस, पंद्रह सौ सत्तावन, सोलह सौ अस्सी या फिर उन्नीस सौ पचास। राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो भारत में प्रथम पुस्तक प्रकाशन किस वर्ष में हुआ था? ये हुआ था आपके पंद्रह सौ सत्तावन में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जाति एक बंद वर्ग है किसने कहा? जाति एक बंद वर्ग है यह किसने कहा था यह आपको बताना है। नेहरू, गांधी, इंदिरा या फिर मजूमदार एवं मदान ने। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। जाति एक बंद वर्ग है ये किसने कहा था? ये कहा था मजूमदार और मदान ने। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दलितों को हरिजन कहकर किसने पुकारा? दलितों को हरिजन कहकर किसने पुकारा था ये आपको बताना है। नेहरू जी ने, गांधी जी ने, शास्त्री जी ने या फिर पटेल जी ने। राइट आंसर क्या रहने वाला है? जो दलित थे उनके लिए हरिजन किसने कहा था? गांधी जी ने कहा था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। यहां पर आपका क्या होता है, History का 3rd पेपर हो जाता है भाई समाप्त, ठीक है। तो ये पार्ट कौन सा था? ये पार्ट हमारा था सेकंड। इसमें हमने कौन सी यूनिट देखी थी? यूनिट 3rd देखी थी, यूनिट 4 देखी थी। पार्ट फर्स्ट में हमने यूनिट फर्स्ट देखा था और यूनिट सेकंड देखा था, ठीक है। दो पार्टों में हमने History सेकंड को, History 3rd को डिवाइड किया। अगर आपने भाई वह वीडियो नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन में रखा है उसका लिंक देख सकते हैं। और भाई नोट्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है, नोट्स आपके लिए बहुत ज़रूरी है। टेलीग्राम पर है लिंक, वहां पे जाके एमसीक्यू नोट्स वहां पे डाउनलोड आप कर सकते हैं। और फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि यहाँ पर एमसीक्यू क्वेश्चन आपके चार से पाँच से छः क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। पाँच से छः क्वेश्चन मतलब बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, ठीक है। तो ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, आराम से कर सकते हैं। जिन लोगों का एमसीक्यू है, एमसीक्यू भी यहीं से फंसेंगे सारे के सारे, क्योंकि बहुत क्वेश्चन यहाँ पर हमने आपको दे रखे हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल करना सब्सक्राइब, और नोट्सों को बहुत जरूरी ही डाउनलोड कर लेना एग्जाम देने से पहले, ठीक है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।